हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो भाइयों, हमारी सिटी में आ चुका है लावा से बना हुआ बहुत बड़ा मॉन्स्टर। वो इतना बड़ा है कि वो जब चलता है ना तो धरती भी हिलने लग जाती है। वैसे मैं आपको बता दूं कि हमारी सिटी के अंदर एक और Lava God है, लेकिन वो इतना बड़ा नहीं है भाई, वो काफी छोटा है और इसका नाम है म्यूटेंट। वैसे Lava God के चलने की वजह से म्यूटेंट की गुफा भी बहुत बुरी तरीके से हिलने लग गई थी और ये सोच रहा है कि बाहर भूकंप आया है, लेकिन भूकंप नहीं भाई, तेरा फादर आया है। हाँ, वो इससे बहुत ज्यादा बड़ा है और ये बाहर गया तो भाई वो इसको मार डालेगा, क्योंकि दूसरा Lava God नहीं चाहेगा कि यार इस सिटी में कोई दूसरा Lava God हो। वैसे भाई वो किधर है? ओ सीट भाई, देख ले भाई, वो तेरे से बहुत यानी दस गुना ज्यादा बड़ा है। दोस्तों मेरे को लगता है कि आज बड़े Lava God के हाथों म्यूटेंट की चटनी बनने वाली है भाई।
अबे ये कहाँ से आ गया? अभी तो मार ही डालता मेरे को।
म्यूटेंट भाई, जिस लावा से तू आया है ना वो भी उसी लावा से आया है, लेकिन वो तेरे से दस गुना ज्यादा बड़ा है। अब तो तू इस सिटी में नहीं रह सकता। वो देख, वो तेरे को कैसे ढूंढ रहा है भाई, वो तेरे को ढूंढ ढूंढ के मारने वाला है। अब अच्छा यही होगा कि तू इस सिटी को छोड़कर भाग जा या फिर इसको मार डाल, वो तेरे को नहीं छोड़ेगा म्यूटेंट भैया। दोस्तों क्या छोटा Lava God अपनी ही सिटी को छोड़कर चला जाएगा? लेकिन जाना तो पड़ेगा, क्योंकि बड़ा वाला Lava God इसको मार डालेगा, बेचारे को कच्चा चबा जाएगा भाई। अगर इसको इस सिटी में रुकना है ना तो उसको मारना पड़ेगा, यानी उसको हराना पड़ेगा, तभी ये इस सिटी में रुक सकता है। वैसे मेरे को नहीं पता कि ये इतना छोटा सा Lava God इतने बड़े Lava God को कैसे हरा पाएगा। वैसे हरा तो सकता है, क्योंकि इसके बेस्ट फ्रेंड भाई अभी भी इस सिटी के अंदर जिंदा है, और वो है हमारा rope hero और super hero. क्या rope hero उसको मारने के लिए जाएगा? हाँ जाएगा तो सही भाई, क्योंकि वो इसका बेस्ट फ्रेंड है। हम लोग चलेंगे उसको मारने के लिए। लेकिन एक सेकंड भाई, इसमें क्या है? इसमें क्या निकलेगा भाई? इसमें कुछ भी नहीं है। ये पैसा निकला है और कुछ एम हो। चलो दोस्तों, अभी मैं पहनने वाला हूँ अपना सूट, आयरन मैन का सूट नहीं भाई, ये स्टील सूट है, जो कि यानी उसी की तरह है, लेकिन काफी पावरफुल है। दोस्तों rope hero ने Lava God के आते ही उसके ऊपर पूरी ताकत से हमला किया, लेकिन भाई उसके तो कुछ भी फर्क नहीं पड़ा। अभी तो हमारा rope hero भी अकेला कुछ नहीं कर पाएगा, तो फिर हम लोग भाई किसकी मदद ले सकते हैं? हाँ, टिप्सन भाई शायद हमारी मदद कर सकता है, क्योंकि उसके पास में भाई बहुत ही शक्तिशाली रोबोट भी है और टैंक भी है। चलो भाई मैं किधर आ गया? टिप्सन भाई का घर तो इधर है। टिप्सन भाई फोन में ही लगे रहोगे या फिर तुम्हें कुछ पता भी है? भाई Lava God से भी बड़ा Lava God आ चुका है हमारी सिटी में।
अरे rope hero, मुझे सब पता है, लेकिन हम अकेले कुछ नहीं कर सकते। हमें फौजियों को और पुलिस वालों को भी साथ में लेना पड़ेगा। तो तुम जाओ अभी और पुलिस वालों को और फौजियों को साथ लेके आओ।
हाँ बात तो सही है, अगर अकेले जाएंगे तो मारे जाएंगे। वैसे भी भाई वो कोई मामूली चीज थोड़ी है, वो म्यूटेंट के फादर है और फादर को हराना इम्पॉसिबल भाई, लेकिन हम लोग फिर भी यानी उसको हराने की कोशिश करेंगे। तो मैं सबसे पहले जाऊंगा फौजियों के पास में उनको लड़ाई के लिए तैयार करने के लिए। वैसे भी पुलिस वाले तो हमारे साथ में आ ही जाएंगे ना भाई, इसलिए फौजियों को मनाना थोड़ा बहुत मुश्किल है भाई, क्योंकि वो अपने कैंप के अंदर किसी को भी नहीं जाने देते हैं। लेकिन मैं फिर भी जाऊंगा भाई, जान जोखिम में डालकर।
तो हम लोग आ चुके हैं भाई यानी फौजियों के कैंप में। बस ये लोग मेरे ऊपर भड़के ना और जंग के अंदर शामिल होने के लिए तैयार हो जाए। अरे भाई सारे फौजी कहाँ पे चले गए? यहाँ पे तो मेरे को तीन ही फौजी नजर आ रहे, एक जो भी मेरी तरफ आ रहा है। लगता है कि इनको पता लग चुका है। मैं जाता हूँ भाई इनके सरदार से बात करना पड़ेगा। अरे नहीं भाई तुम लोग यानी मारना कैसे चालू कर सकते हो मेरे को? मैंने तो अभी कुछ किया भी नहीं। मैंने बोला था ना भाई ये अपने कैंप के अंदर किसी को भी नहीं आने देते। ओ सेठ भाई इन्होंने तो मेरी काफ़ी हेल्थ कम कर दी। मैं चाहूँ तो भाई इन सबको मार सकता हूँ और इनका हेलीकॉप्टर भी बड़ी ही आराम से ले जा सकता हूँ, लेकिन मैं इनको मारना भी नहीं चाहता ना। मैं चाहता हूँ कि ये लोग हमारे साथ में आए, क्योंकि भाई इनकी संख्या बहुत सारी है। अभी तो भाई ये लोग अपने घरों के अंदर छुपे हुए हैं, ये लोग कभी ख़त्म होने वाले नहीं है। लगता है कि इनको सबक सिखाना ही पड़ेगा, तभी भाई ये लोग मानेंगे। अरे नहीं भाई ये लोग तो आते ही जाएंगे, मैं कब तक इनसे लड़ूंगा। और ये क्या आ गया, अभी हेलीकॉप्टर भी आ गया। लो भाई मैं तो यानी मेरे को यहाँ से भागना ही पड़ेगा, वरना ये लोग तो भाई हमारे rope hero को भी मार डालेंगे। चलो कोई नहीं भाई, तुम लोग यानी जंग के अंदर शामिल ना हो तो कोई बात नहीं है, लेकिन मुझे मारो तो मत ना कम से कम। चलो भाई कोई नहीं। और आप लोग भाई जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। और अभी मैं जा रहा हूँ super hero के पास में उससे मदद मांगने के लिए। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं super hero के घर के सामने, लेकिन भाई super hero के घर पर ये म्यूटेंट क्या कर रहा है? म्यूटेंट भाई इधर क्या कर रहे हो तुम?
अरे rope hero, हमारी सिटी में बहुत बड़ा राक्षस आ चुका है, बस उसी से जान बचा के आया हूँ।
हाँ वो सब तो मेरे को पता है, लेकिन ये फौजी तुम्हें क्यों मार रहा है और super hero कहाँ पे चला गया?
super hero तो इन फौजियों से टैंक लेने के लिए गया हुआ है और rope hero तुम भी तैयार हो जाओ क्योंकि जंग बहुत जल्द स्टार्ट होने वाली है।
हाँ हम सबको एक साथ मिलकर लड़ना पड़ेगा, वरना Lava God तो हम सबकी चटनी बना देगा भाई। और हाँ तुम सभी हीरोज को एक साथ लेके आना, और मैं जाता हूँ इस सूट को परखने के लिए, देखता हूँ कि इस सूट के अंदर कितनी ताकत है। वैसे भाई ये इतनी स्पीड में उड़ रहा है कि यानी मेरे को लगता है कि भाई super hero भी इतनी स्पीड में तो नहीं उड़ता होगा। हाँ मेरे को ऐसा ही लग रहा है। चलो भाई इस सूट के अंदर कौन कौन सी पावर है, ये उड़ तो सकता है, इसका मतलब मैं उड़कर उसका ध्यान भटका सकता हूँ उस मॉन्स्टर का। वो भाई वो मॉन्स्टर ही है भाई, वो Lava God इतना बड़ा हो चुका है कि हम लोग उसको मॉन्स्टर बोलेंगे। और अभी मैं इसके पास में जाकर इसको भी उठा सकता हूँ। अरे भाई मैंने इसको उठा दिया, तो क्या मैं Lava God को भी उठा सकता हूँ? नहीं यार इसमें तो इतना ज़्यादा वजन नहीं होगा, लेकिन Lava God को तो भाई मैं क्या ही बताऊँ, मैं नहीं उठा पाऊँगा। और यहाँ पे rope hero भी बहुत ज़्यादा घायल हो चुका है, लगता है कि ये लोग मेरे को मारेंगे, लेकिन नहीं भाई इन लोगों ने तो मेरे ऊपर हमला नहीं किया। चलो दोस्तों अभी देखते हैं कि क्या super hero ने वो टैंक चुरा लिया क्या। भाई ये super hero यहाँ पे आ तो चुका है, लेकिन ये अंदर जाने से बहुत ज़्यादा डर रहा है। अगर हमारा rope hero होता ना तो इन सबको मारकर यार इस टैंक को चुरा लेता। वैसे मेरे को लगता है कि ये कोई ना कोई प्लानिंग बना रहा होगा, मेरे को ऐसा लग रहा है। अरे भाई ये लोग तो इसको मार ही डालेंगे। super hero let's go भाई, तेरे को ये टैंक चुराना है किसी भी हालत में, चाहे से तू मर जा। हाँ क्योंकि ये टैंक हमारे लिए बहुत ज़रूरी है।
ओ सेठ भाई, यानी फौजियों ने तो इसकी बहुत ज़्यादा धुलाई कर दी, बोले तो इसकी सारी की सारी हेल्थ कम कर दी। अब इसको हेल्थ बढ़ाना पड़ेगा तभी ये जाकर टैंक चुरा पाएगा। दोस्तों super hero का ये टैंक चुराना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि हम लोग भाई उस lava monster पे यानी तोप के गोले छोड़ने वाले हैं, तभी वो जाकर मरने वाला है या फिर इस सिटी से भागने वाला है। लेकिन ये फौजी लोग तो भाई super hero को टैंक लेने ही नहीं दे रहे। super hero भाई तू तूने यानी तेरे पास में ताकत है तो इन सबको मार सकता है। वैसे मार तो दिया, लेकिन ये लोग भाई अपने घरों के अंदर से बाहर आते ही जाएंगे, आते ही जाएंगे। और लो भाई फिर से यानी super hero की बहुत ज़्यादा हेल्थ कम कर दी इन्होंने तो। अरे भाई इतने सारे फौजियों के सामने अकेला super hero क्या ही कर पाएगा। वैसे इसके पास में भी ताकत तो है, लेकिन ये शायद इनको मारना नहीं चाहता। चलो भाई टैंक के अंदर बैठ जा भाई। ओ बैठ गया। अभी तेरे को इसको लेके भी जाना है यानी उसके पास में, म्यूटेंट के पास में। और अभी तो बहुत सारे टैंक लेके जाना है, तभी तो हम लोग यानी ये जंग जीत पाएंगे ना, वरना तो भाई lava monster यानी हम सबको मार डालेगा। तो भाइयों यहाँ पे rope hero भी आ चुका है डेंजर विलन को मारने के लिए, और अभी मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। और ये क्या भाई पुलिस वाले भाग गए, लगता है कि बहुत बड़ा गुंडा है भाई, भागो इधर से सब लोग। लेकिन एक सेकंड भाई, rope hero तो क्यों भाग रहा है? पुलिस वाले तो भाग गए, लेकिन मैं तो इसको मारने के लिए तो आया था ना, मेरे पास में तो स्टील सूट भी है। लेकिन भाई तेरा बॉम्ब मेरा कुछ नहीं कर पाएगा, तूने बॉम्ब तो फेंका मेरे ऊपर। अरे यार भाई हम लोग तो बहुत ताकतवर बन गए। हाँ दोस्तों डेंजर विलन की हेल्थ तो पूरी की पूरी गायब हो चुकी है, वो भी इतनी सी देर के अंदर। लगता है कि भाई ये स्टील सूट तो बहुत ताकतवर बन चुका है। अरे ये क्या भाई, इन लोगों ने तो मेरे ऊपर ताबड़तोड़ हमला कर दिया। अभी कंकाल बने ना, यानी भाई डेंजर विलन भाई तू मेरे लिए यानी तेरे को हराना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता था, लेकिन अभी तो तू कुछ ही सेकंड्स के अंदर मरने वाला है। चलो भाई अभी तेरे को पूरा खत्म करने का वक्त आ चुका है। अबे मार ले भाई कितना भी, अभी तू गया काम से। ये लो भाई डेंजर विलन तो टपक चुका है, इसकी तो फटके ही हाथ में आ गई बेचारे की। लगता है कि ये अब दोबारा से हमारे सिटी में कभी भी नहीं आएगा, मेरे को ऐसा ही लगता है। अभी मैं मारने जा रहा हूँ lava monster को। चलो दोस्तों अभी एक बहुत बड़ी जंग के अंदर जाने का वक्त हो चुका है, और इस जंग के अंदर कौन मरेगा और कौन बचेगा वो सब देखेंगे हम लोग इसके नेक्स्ट पार्ट में। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।